आदाब दोस्तों, मैं आपके साथ जफर सिद्दीकी, आप देख रहे हैं पीआरबी। जहां देश आजादी का पिछहत्तरवां महोत्सव मना रहा हो, वहां चुने गए सांसद अगर देश के सबसे बड़े लोकतंत्र के मंदिर में भी अगर जनता की आवाज ना उठा सके तो आजादी का क्या मतलब रहा। सबसे बड़े लोकतंत्र के मंदिर में आवाज ना उठा सके तो इससे ये पता चलता है कि जहां विपक्ष लगातार ये कहता है कि संविधान खतरे में है, संविधान खतरे में है, संविधान खतरे में है, विपक्ष लगातार अपने चुनावी मुद्दों में संविधान खतरे में के नारे लगाता रहा। और जब सत्ता बन गई, जब विपक्ष के लोग संसद पहुंचे तो वो लोग, सभी लोग यानी कि india allaince के तमाम वो लोग हाथ में संविधान की कॉपी लेकर गए। हमने वो तस्वीरें भी आपको दिखाई थी, इसलिए कि संविधान खतरे में है। विपक्ष में जब सांसद, अ, संविधान की कॉपी लेकर लोग पहुंचे, आखिर जिसका डर था वही हुआ, यानी कि जो लोकसभा स्पीकर चुने गए पिछले कार्यकाल में भी वही लोकसभा के स्पीकर थे, यानी कि ओम बिरला। ये नाम हर कोई जानता है, ओम बिर-, बिरला जो है वो पिछले कार्यकाल में भी रहे और इस कार्यकाल में भी है। विपक्ष के माइक म्यूट कर दिए जाते थे, ये पहले से भी आरोप लगा है और ये आरोप जो है कहीं ना कहीं लगातार विपक्ष जो है वो लगाता है। और जब इससे भी बात नहीं बनती तो उनके आका के इशारे पर ओम बिरला जो है वो राहुल गांधी की सदस्यता भी पहले रद्द हुई, आपने देखा होगा, और बहुत सारे सांसदों की जो है वो सदस्यता भी रद्द हुई। तो इससे ये पता चलता है कि जहां एक तरफ जनता ने जो है वो इस बार विपक्ष को भारी मैंडेट दिया है, यानी कि भारी बहुमत देकर जो है उनको संसद में भेजा है, वहीं यानी कि सांसद आज भी जो है वो अपने आप को आजाद महसूस नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ओम बिरला जो है ये वही स्पीकर है जो पिछले कार्यकाल में भी रहे और माइक म्यूट वाला मुद्दा जो है वो लगातार चलता हुआ आ रहा है। सदस्यता रद्द हुई और उसके बाद देश भर में जो है हंगामा हुआ, यानी कि जो राहुल गांधी के पहले सद-, सदस्यता रद्द की गई थी, देश भर में हंगामा हुआ, प्रदर्शन हुआ माइक म्यूट को लेकर। लेकिन इस बार जनता का मैंडेट प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ रहा, विपक्ष ने जनता को बड़ा समर्थन दिया, लेकिन घटक दलों के साथ मिलकर प्रधानमंत्री सत्ता में जो है आ गए और तीसरी बार प्रधानमंत्री बन गए। लेकिन इस बार फिर ओम बिरला को स्पीकर बनने का मौका मिला। congress के गद्दावर नेता राहुल गांधी जो है वो प्रतिपक्ष के मुखिया चुने गए, यानी कि प्रतिपक्ष के मुखिया इसलिए कह रहा हूं क्योंकि पिछले 10 साल से जो है प्रतिपक्ष का कोई नेता संसद में नहीं था। प्रतिपक्ष का मुखिया राहुल गांधी को चुना गया, लेकिन एक बार फिर राहुल गांधी का संसद में माइक म्यूट कर दिया गया। जब राहुल गांधी ने इसका विरोध किया, ओम बिरला ये बोले कि मेरे पास कोई माइक म्यूट करने के लिए बटन नहीं है। आइए पहले मैं आपको एक वीडियो दिखा देता हूं जिसमें वो सब कुछ हो रहा था, ओम बिरला ने क्या कुछ कहा, आइए पहले देखते हैं इस वीडियो को।
एक तरफ
ठीक है।
नहीं माने प्लीज
सर माइक तो दे दीजिए।
माइक मैं बंद नहीं करता हूं, पूर्व में भी आपको व्यवस्था दी थी, यहां कोई बटन नहीं होता।
जी हाँ, देखिए आपने वीडियो को कि ओम बिरला साफ अपना पल्ला ये झाड़ रहे हैं और ये कह रहे हैं कि मेरे पास कोई माइक म्यूट करने के लिए बटन नहीं होता है। संसद में किसी का माइक म्यूट होता है तो आखिर जिम्मेदार क्यों, कौन? ये जनता सवाल कर रही है। जनता इसलिए सवाल पूछ रही है कि जब संसद के जो लोकसभा स्पीकर हैं उन्हें ये क्यों नहीं पता कि माइक म्यूट कैसे हुआ और माइक म्यूट विपक्ष का ही क्यों होता है, सत्ता पक्ष के लोगों का माइक म्यूट क्यों नहीं किया जाता है। इसी तरह भारतीय राष्ट्रीय congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जब नीट की बात राज्यसभा में कर रहे थे तो वहां उनका भी माइक म्यूट कर दिया जाता है। लोकसभा में राहुल गांधी का माइक म्यूट कर दिया जाता है। तो क्या आजाद भारत की कल्पना की जा सकती है कि आजादी के 75 साल बाद भी चुने गए सांसद अपनी बात को लोकतंत्र के मंदिर में नहीं रख पाए? तो इससे क्या आजादी की कल्पना की जा सकती है? प्रधानमंत्री मोदी जो है वो ये कह रहे थे कि जहां प्रधानमंत्री मोदी ने भी शपथ ली, तमाम सांसदों ने शपथ ली और ये शपथ लेते हैं कि हम किसी तरह का भेदभाव नहीं करेंगे, हम सच्ची श्रद्धा के साथ काम करेंगे। तो क्या ये सच्ची श्रद्धा है जिसकी शपथ में कसम खाई जा रही है, यानी कि संविधान की कसम जो खाई जा रही है, कहां तक उसमें सच्चाई है कि विपक्ष का माइक म्यूट कर देना, यानी कि विपक्ष के जबान पर ताला लगाना। तो क्या विपक्ष सवाल नहीं करेगा? क्या विपक्ष ये नहीं करेगा कि देश के अंदर जो है वो तानाशाही चल रही है, राजतंत्र चल रहा है? अगर लोकतंत्र का मतलब क्या होता है? लोकतंत्र का मतलब होता है आजाद। आजाद भारत के अंदर रहने वाले हर व्यक्ति को आजादी है बोलने की, आजादी है पहनने ओढ़ने की। तो जब चुने हुए सांसद आखिर आजाद क्यों नहीं है? जब संसद सत्र शुरू हुआ तो Akhilesh yadav और राहुल गांधी ने लोकसभा स्पीकर से आग्रह किया कि सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों पर अंकुश लगाए। अगर कोई गलत करता है, यानी कि कोई गलत बयानबाजी करता है, तो दोनों पर अंकुश लगाना चाहिए। जैसे ही राहुल गांधी सदन में नीट के मुद्दे पर बोलना शुरू करते हैं तो स्पीकर बंद कर दिया जाता है, स्पीकर म्यूट कर दिया जाता है। तो आखिर क्या समझें, यानी कि आजाद भारत में जो है वो आज भी आजादी नहीं है। तो जब लोकतंत्र पर हमला हो रहा हो, जब चुने हुए सांसद का माइक म्यूट हो रहा हो, तो लोकसभा स्पीकर पर तंज कसते हुए विनोद कापड़ी एक फिल्म मेकर है, यानी कि राजनीतिक दुनिया के लोग तो जो कहते हैं वो कहते ही हैं, लेकिन अब फिल्म, फिल्मी दुनिया के लोग भी जो है वो इसमें इन्वॉल्व हो गए और वो ये कह रहे हैं, यानी कि विनोद कापड़ी फिल्म मेकर है, उन्होंने कहा कि ओम बिरला जैसे लोग जो हैं लोकतंत्र पर कलंक है। यानी कि जो लोकसभा के जो अध्यक्ष हैं, यानी कि लोकसभा जो स्पीकर चुने गए हैं, अब उन पर ये इस तरह के सवालिया निशान लगने लगे हैं कि ये जो है लोकतंत्र के लिए कलंक है। तो क्या लोकसभा स्पीकर लोकतंत्र के लिए कलंक है?
और बहुत सारे लोग इस बात से सहमत होंगे, लेकिन एक सम्मानित पद है, हम इस बात के लिए अपने नहीं कह सकते कि कलंक है, लेकिन आखिर सवाल तो इसलिए उठ रहा है क्योंकि लगातार जो है वो लोकसभा स्पीकर जो है वो इस तरह का वर्क कर रहे हैं, क्योंकि पिछले जब कार्यकाल चला तब भी इस तरह की बातें जो है वो सामने आती रही लगातार राहुल गांधी जो है। लेकिन राहुल गांधी ने आज भी ये कहा संसद के अंदर कि मैं नीट पर जो है वो बहस करना चाहता हूँ, नीट के मुद्दे पर बात करना चाहता हूँ, क्योंकि जब देश की बहन बेटियों को जब सड़कों पर घसीटा जा रहा था, यानी कि अभी कुछ कुछ दिनों पहले की तस्वीरें हमने आपको अपने चैनल के माध्यम से दिखाई थी पीआरबी पर कि किस तरीके से जंतर मंतर से नीट के खिलाफ जो यानी कि स्कैम हुआ नीट में, उसके खिलाफ जब बेटियाँ सड़कों पर उतरी तो उनको लाठी डंडों से इस तरीके से पीटा गया कि जिसकी कोई कल्पना नहीं की जा सकती थी। यानी कि उस देश में बेटियों को पीटा जा रहा है जिस देश में बेटियों की पूजा की जाती है। ये कहा जाता है कि बेटियाँ जो है उनके लिए व्रत रखा जाता है नौ दिन का, लेकिन उन बेटियों को ऊपर किस तरीके से लाठी डंडों की बारिश हुई। और कल जंतर मंतर पर फिर नीट के खिलाफ जब प्रदर्शन हो रहा था तो पुलिस ने जो लाठियाँ डंडे बरसाए हैं, यानी कि दिल्ली पुलिस हो चाहे वो रैपिड एक्शन फोर्स के तमाम जवान हो, यानी कि आका जो है उनका यह आदेश है कि सरकार के खिलाफ अगर कोई जबान खोले तो उनकी जबान बंद कराई जाए, कोई सड़क पर उतरे तो उनके खिलाफ लाठी डंडे का प्रयोग किया जाए, लेकिन सरकार के खिलाफ कोई ना बोले। तो क्या देश लोकतंत्र से चलेगा या फिर राजतंत्र से, ये जनता तय करेगी। जनता का कहना यह है कि देश लोकतंत्र से चला है, लोकतंत्र से चलेगा और लोकतंत्र से ही चलता रहेगा। जब देश लोकतंत्र से चल रहा है तो देश के अंदर माइक म्यूट क्यों होता है? तो लगातार हम माइक म्यूट पर जो है अब आपको अपडेट दिखाएँगे जिस तरीके से जो है देश के सांसदों का माइक म्यूट होता है। माइक म्यूट अगर इस तरीके से होता रहा तो देश का लोकतंत्र जो है वो खत्म हो जाएगा। और भी तमाम लोग जो है वो ट्विटर एक्स हैंडल पर लिख रहे हैं, बार बार लोगों का ये कहना है कि माइक म्यूट देश के किसी भी सांसद का नहीं होना चाहिए, चाहे वो सत्ता पक्ष के हों या विपक्ष के हों। लेकिन अगर देश का माइक म्यूट होगा तो यानी कि लोकतंत्र जो है वो खतरे में है। संविधान की कॉपियाँ जिस तरीके से पहले दिन सांसद लेकर पहुँचे थे, इस तरह के फिर प्रदर्शन किया जाए, लेकिन इस तरीके से अगर प्रदर्शन किया जाएगा तो फिर उनकी सदस्यता रद्द होएगी। तो क्या देश अब प्रधानमंत्री मोदी के इशारे पर चलेगा या जनता ने जो मैंडेट दिया है, यानी कि जिन लोगों को जनता ने चुना है, क्या उन लोगों के करने से, उन लोगों के मानने से जो है वो देश चलेगा? तो इस तरह के तमाम अपडेट्स जो है वो हम आप तक पहुंचाते रहते हैं, क्योंकि लगातार सोशल मीडिया, आप तमाम लोग जितने भी व्यूअरशिप हैं उन तमाम लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि जिस तरीके से आप लोग हमारे लगातार हमारे चैनल को जो है वो अपना प्यार दे रहे हैं, वो आप अपना प्यार जो है हमारे चैनल को देते रहें, क्योंकि आज लोकतंत्र वाकई खतरे में, यानी कि लोकतंत्र का जो चौथा स्तंभ है जिसको पत्रकारिता कहा जाता है, आज पत्रकारिता जो है वो भी कहीं ना कहीं खतरे में मंडरा रहा है, क्योंकि सरकार का दबाव है। सरकार जो है वो लगातार जो लोग सरकार के खिलाफ बोल रहे हैं उनके खिलाफ जो एक्शन में है। तो इसलिए आप लोग जो लगातार हमारे चैनल को सपोर्ट करते रहें। वीडियो को देखकर क्या कुछ आपको हमारी चीज़ें समझ में आई, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। आपके जो कमेंट्स आते हैं उनसे जो है हमें हौसला मिलता है काम करने के लिए, हमें नए रास्ते मिलते हैं। तो अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, अपनी प्रतिक्रिया हमें भेजते रहें हमारे कमेंट बॉक्स में, ताकि हम आप तक जो है इस तरह की तमाम वीडियोस, तमाम वो खबरें जो मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं दिखाती वह आप तक पहुंचाते रहे। जब तक के लिए लेता हूं आपसे अलविदा, देखते रहिए पीआरबी।